स्कार स्वागत है आपका दे न्यूस पर मैं हूँ आपके साथ शिप्राजैनी माफिया अतीक एहमत की मौस के बाद सुदर्शन न्यूस एक के बाद एक बड़े खुलासे कर रहा है लेकिन इन सब के बीच अब सुदर्शन न्यूस के एडिटेन चीफ सुरेश चोहान के को लेकर लगातार अफवाएं फैलाई जा रही है उनकी पत्नी को लेकर अफवा फैलाई गई है कि उनकी पत्नी एक मुस्लिम यूवक के साथ फरार हो गई है इसी को लेकर हम फैक्ट चेक करने वाले हैं आखर इस खबर में कितनी सचाई है ये मैं आपको बताने वाली हूँ तरसल हम कुछ लोगों के रियक्शन साथने लाए हैं और साथ ही खुद जो सुरेश चोहान के हैं उनकी तरफ से भी ट्वीट किया गया है बकाहिता उनकी प डरश्यन न्यूस के ये अडिटरिंग चीफ है सुरेश चोहान के आप इने देख रहा हैं तस्पीर में और इनकी साथ इनकी पतनी है इनको लेकर अफवा जो फैलाई गई वो ये सुरेश चोहान के की पतनी मुसलिम यूवक के साथ फरार हो गई ये अफवा उनकी पतनी को लेकर फिलाई गई सुरेश ने जताई लव जिहाद की आशंग का ये लिखा गया तो जिस तरह की राश्टरफादी पत्रकारिता वो करते हैं जिस तरीके से वो तमाव मुद्दों को लेकर बेहवाकी से अपने चैनल पर बोलते हैं कहीं ने कहीं उसका ही खाम्याजा उन्हें इस तरीके से भुखतना पड़ा कि उनको लेकर इस तरह की खबरे चलाए गई आप जो ये तस्वीर देख रहे हैं तरसल इसका फैक्ट चेक किया गया और जब फैक्ट चेक किया गया तो ये खुलासा हुआ कि तरसल अती को लेकर जो वो खुलासा कर रहे हैं उसकी वज़ा से ही कुछ कटरपंथियों ने इस तरह की खबरें उनकी पत्नी को लेकर चलाई हैं और कुछ और पड़े खुला से इस पूरे माफले में हुए हैं आपको बताते ही कि ये सुरेश चोहान के का ही ट्वीट है जो आप देख रहे हैं अपनी स्क्रीन पर और इसमें उन्होंने ख एक पोस्ट वाइरल किया जा रहा है मेरा परिवार मेरे जैसा ही कटर हिंदू है मेरे साथ तरकों और सिधानतों की लड़ाई हांटने का ये लक्षन है कि विकृत मानसिक्ता वाले तद्व मेरे परिवार की बदनामी पर उत्रे हुए हैं ये भी उन्होंने लिखा है कि मैं इस तरह का ट्वीट किया आस्तक की लोगों के साथ बकाहिदा इस पूरे खबर को चलाय जा रहा था और इस तरह की ये पूरी खबर सोशल मीडिया पर च्छाई हुई थी कि सुरेश चोहान के जो की सुदर्शन न्यूज के एडिटरिंग चीफ हैं उनकी पतनी मुसलिम जो ट्वीट थे वो सोशल मीडिया पर चल रहे थे लेकिन इन सब के बीच अब खुद सुरेश चोहान के काही ये ट्वीट साथ ने आया है जो आप देख रहे हैं सुदर्शन न्यूज के एडिटर इन चीफ हैं उनकी तरफ से ये कहा गया है कि जो मेरे साथ तरकों और लाई चा रही हैं और सिर्फ सुरेश चोहान के ही नहीं बलकि उनकी पत्नी माया सुरेश चोहान के काभी ट्वीट साथ ने आया है यह सुरेश चोहान के की पत्नी माया सुरेश चोहान के जिन्होंने इस पूरे माफले पर जवाब दिया है और यह लिखा है कि अधर्मियों हम शुद सनातनी हैं ना घर से भागते हैं ना यूद से याही उन तमाम कट्रपंथियों को उन तमाम ट्रोलर्स को जवाब दिया है जो इस तरीके से उन्हें घेर रहे हैं उन्होंने आगे लिखा है कि हम पर कुद्रिश्टी रखने बालों का सोने का समराच्छे भी हमारे व लगाहतार वैरल हो रहा है लेकिन जब इसका फैक्ट चेक किया गया तो जाहित दोरो पर ये फेक निकला क्योंकि इसको लेकर सुड़िश चोहानके के साथ…. उनकी पत्नी माया चोहानके की ओर से भी ट्वीट किया है बाकाहिदा इस पूरे माहले पर उन्होंने उन तमाम ट्रोलर्स को जवाब दिया है और ये कहा है कि जो सिधानतों की लड़ाई है वो कुछ लोग हार चुके हैं मेरे साथ मेरे पती के साथ और यही वज़ा है कि इस से मुद्दे रहे हैं जिनको लेकर बेफाही से सुदर्शन न्यूज ने उन्हें कवरेज भी किया है फिर चाहे वो अतीक एहमत का मुद्दा रहा हो फिर चाहे वो तमाम जो हिंसा कहने कहीं अलग-अलग राच्चु में हुई है उनको लेकर उनकी जो रिपोर्ट है उसको तरीके से उनकी पत्नी को लेकर एक महिला को लेकर इस तरीके की कि खबरे चलाना जाहिर तौर पर ऐसे लोगों पर कारवाई होनी चाहिए और आप देख सकते हैं कि जो आज तक के लोगों के साथ बकाहता इस खबर को छलाया किया था किस स्टरीके से जो ट्रॉलर्स नहीं इस तरीके के कही ने कही फेक न्यूज फैलाते हैं लोग वो किस खोश्यारी के साथ ये तमाम चीजे करते हैं आप देख सकते हैं कि इधर एक ग्राफिक्स के जरके पूरा सेट तहियार किया है और उसमें सुरेश और उनकी पत्नी की तस्वीर लगाई गई इस तरीके से यहा कुछ हुआ नहीं है तब जाकर ये टैक्स जो है इस तरीके से चलाए गई है बकाईदा ब्रेकिंग न्यूज में ये चलाए गया है कि सुदर्शन चैनल के मालिक हैं सुरेश चोहान के नौईडा पुलिस थाने में एफवाहियार दर्च कराई है उन्होंने ये तमाम टैक् उन्होंने घराक्रिक सरीयार किया गया है बकाहिता और आज kiss ने भी इस पूरी ख़बर को लेकर दीक्राइक selected कि पूरी चेकी है कि अनकी कह CU Optimismace की गया है उन्होंने अपनी वेबसाइट पर बकाहता पूरी खबर का विशलेशन किया है और बताया है कि यह खबर वर्जी है ऐसा कुछ नहीं हुआ है और आसर की यह खबर नहीं है आपको बदाने किस तरीके से ब्रेकिंग लिज का टैंपलेट जो है वो तयार किया गया और ज जो आज तक के जरीए fact check किया गया है उसमें कई ऐसी खबरे साफ ने आई हैं आप देख सकते हैं कि ये पूरा setup त्यार किया गया है बकारता और किस तरहिके से इससे पहले भी कुछ खबरे जो हैं वो फैलाई गई हैं आप देख सकते हैं कि ये भी तमाम जो खबरे हैं इस तर आने पढ़ लिया जा रहा है कि आप tweet में देख सकते हैं कि सेयद अती का ये tweet है जो कि उन्होंने सुरेश चोहान के को लेकर किया है और किस तरीके से देखो अल्ला की लाठी में आवाद नहीं होती इस तरीके से उन्हें ट्रोल किया है उन्हें वजाने की कोशिश की गई है एक के बाद एक बड़े खुलासे कर रहे हैं क्योंकि उत्तरप्रदेश का बड़ा माफिया गैंगेस्टर अतीक एहमद की मोत हो गई लेकिन उसके बाद खुलासे लगातार हो रहे हैं और सबसे बड़ा सवाल जो है वो अतीक की पतनी शाइस्ता परवीन को लेकर है और ही नहीं AIMIM Chief असदुदीन ओफेसी के घर पर भी शाइस्ता परवीन हो सकती है यह उनकी तरफ से आशंका जाहिर की गई थी चुकि शाइस्ता परवीन लगातार फरार हैं उमिश्पाल मर्डर केस में तो जिसको लेकर उन्होंने कई बड़े खुलासे किये थे और कई हैं वो अपनी चैनल पर चलाई थी जिसके बाद यह सरीपर के से पूरा गैंग जो सुरेश- python है उनको दरसल इस तरीखे से ड्रोल तो की तमाम जो खब्रें उनको ले कर चलाई गई किस तरीखे से तमाम खब्रें जिकर कर रहे हूं अतिक के लंबे समय से जिएल में बंदlaughing से गुड़ू और शाहिस्ता की नजदिया बढ़ी यही खुलासा किया गया था तो कुल विलाकर इस पूरे माफले को लेकर एक तरफ जो है सुदर्शन न्यूज अपनी खबरे दिखा रहा है लेकिन दूसरी तरफ जिस तरीके से उनकी पधनी को लेकर यह फेक न्यूज चला काई गई है इस पर हमने खुलासा किया है कि यह और सिर्फ और सिर्फ उन्हें कहीं एक तरीके से डाहने के लिए इस तरीके के जो कार्णामी रहे हैं और इस पूरे माफलेपर आपकी क्या राय हैं में ने में जरुरू लिखे थन्यवाथ